Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फिफ्टीन है, यानी कि सेकंड लास्ट पार्ट। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि गुनवो को पता चल जाता है कि डिटेक्टिव ली ह्युंगजुन अभी जिंदा है। उसे तो बहुत बड़ा झटका ही लग जाता है। खैर फिलहाल इस समय उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी और उसे आईसीयू में शिफ्ट कर दिया जाता है। शॉन वो बहुत ही ज़्यादा घबराई हुई थी। खैर वो इस समय गुनवो के पास थी और उससे बोल रही थी कि चा गुनवो प्लीज़ उठ जाओ, पर नर्स उसे बाहर जाने के लिए कह देती है। तो वहीं दूसरी तरफ ये गुंडा यहाँ से भागने की तैयारियों में था और इसे जो एड्रेस बताया था यहाँ से जाने के लिए उसे ह्युंगजुन ने देख लिया था। तो वहीं शियोन आईसीयू में गुनवो के पास नहीं रुक सकती थी, इसीलिए वो स्टेशन लौट जाती है और यहाँ जाने के बाद वो गुनवो की हर वो बात को याद कर रही थी जब गुनवो ने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उससे अपना लव कन्फेस किया था। शियोन गुनवो के लिए बहुत परेशान थी। अगली सुबह जब सेंगा और सुंगचन पहुंचते हैं ऑफिस तो देखते हैं कि शियोन तो वहीं सोई हुई थी। उसके बाद शियोन को एक कॉल आता है और शियोन तुरंत वहाँ जाने के लिए निकल जाती है। खैर शियोन जैंगी के पास आई थी और जैंगी उसे वो एड्रेस देती है जो कि ह्युंगजुन ने देख लिया था उस गुंडे को लिखते हुए। अब शियोन पूछती है कि आखिर ह्युंगजुन ओपा है कहाँ पे? तभी जैंगी बोलती है पता नहीं, शायद उन्हीं लोगों के पीछे होंगे जो तुम्हें परेशान करना चाहते हैं। तभी शियोन को ध्यान आता है कि गुनवो बोला था उसने ह्युंगजुन को देखा है। तभी शियोन जैंगी से पूछती है क्या तुम्हारे और मेरे अलावा भी कोई और भी ह्युंगजुन ओपा को देख सकता है? जैंगी पूछती है कि आखिर किसने देखा? शियोन बोलती है चा गुनवो ने। जैंगी बोलती है कि तुमने कहा वो बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हुआ था, तो हो सकता है जब वह जिंदगी और मौत के बीच में था तब उसने भैया को देखा हो। अब शियोन को याद आता है कि हो सकता है इसी टाइम पे उसने ह्युंगजुन को देखा हो। फिर आगे जब वो पुलिस स्टेशन लौटती है तो सारे पुलिस ऑफिसर्स उसी गुंडे को पकड़ने के लिए जा रहे थे और शॉन को पता चलता है कि ये तो किसी और एड्रेस पे जा रहे हैं, जो कि शॉन को पता चला है वो तो दूसरा एड्रेस है और ये सब कुछ चीफ मून का किया कराया था। वो उस गुंडे से बोलते हैं कि मैंने सारे पुलिस ऑफिसर्स को कहीं और भेज दिया है, अब इतने समय में तू यहाँ से निकल जा। ये इस गुंडे को पैसे भी देते हैं यहाँ से चुपचाप जाने के लिए। ये गुंडा जैसे यहाँ से निकलता है चीफ मून किसी और को कॉल करके कहते हैं कि ये सिरदर्द बनेगा हमारे लिए, इसका काम खत्म कर दो। तो बस होना क्या था, आगे इस गुंडे के ऊपर ही हमला हो जाता है। मकसद तो इसे मारने का था, पर जब कोई और इसे पीटते हुए देख लेता है तो फिर वो दूसरा गुंडा इसके पैसे चुरा करके यहाँ से भाग जाता है और ह्युंगजुन वहाँ मौजूद ये सब कुछ देख रहा था। खैर वहीं शियोन वो गुनवो के पास थी कि तभी उसे उसके एक कलीग का कॉल आता है। फिर ये दोनों लोग पहुंच जाते हैं उस जगह पे जो कि इन्हें ह्युंगजुन ने बताई थी और जहाँ से ये गुंडा हमेशा के लिए फरार होने वाला था। शियोन का एक कलीग पूछता है कि आखिर तुम्हें ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिली? शियोन बोलती है है उसके पास भी कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन देने वाला। खैर आगे ये लोग इस इल्डू को पकड़ लेते हैं जो कि पहले से ही टूटी फूटी हालत में था। तब शियोन ने इसे अरेस्ट कर लिया था और वो इससे पूछताछ कर रही थी, पर ये अपना मुंह अभी भी खोलने को रेडी नहीं था। तब शियोन इससे बोलती है तुम्हें क्या लगता है चीफ मून तुम्हें बचाने वाले हैं? तुम्हारी ये हालत के जिम्मेदार ही वो हैं, वो तो तुम्हें मरवाना चाहते थे। तुम्हें क्या लगता है चोरी के मकसद से ही तुम्हें पीटा गया था? ज़रा ध्यान से सोचो और उसके बाद कुछ डिसाइड करना। शियोन कहती है मेरे पास एविडेंस भी हैं।
अब शायद इस इल्डू को जाकर के अकल आई थी। शियोन बाहर निकलती है और प्रोसिक्यूटर पार्क से बोलती है कि काम हो चुका है। तो अब जब सबूत और गवाह दोनों मिल चुके थे तो सबसे पहले अगले दिन कांग्रेसमैन को पकड़ा जाता है इलीगल फंडिंग के चक्कर में। और उसके बाद शियोन अपनी पूरी टीम के साथ पहुंच जाती है वहां जहां चीफ मून कमिश्नर बनने की तैयारियां कर रहे थे। जब शियोन रूम के अंदर पहुंचती है तो चीफ मून कहते हैं, इंस्पेक्टर शियोन, तुम्हारे यहाँ आने की ये जगह नहीं है। शियोन कहती है कि मैं आपको अरेस्ट करने के लिए आई हूँ स्मगलिंग और मर्डर केस में। वो बोलते हैं कि तुम ये सब कुछ क्या बोल रही हो। सभी के सभी लोग हैरान थे। चीफ मून पूछते हैं उससे, तुम्हारे पास कोई एविडेंस है क्या? शियोन बोलती है तो आपको गवाह चाहिए। तभी वहाँ पे इल्डू आ जाता है। चीफ मून बोलते हैं तुम बचोगी नहीं, ये सब कुछ खत्म नहीं हुआ है। शियोन बोलती है किसने कहा ये सब कुछ खत्म हो गया है, मुझे तो अभी एक एक करके आपके सारे गुनाह सबके सामने लेकर के आने हैं, फिलहाल आप गिरफ्तार किए जाते हैं। चीफ मून को शियोन सबके सामने गिरफ्तार करती है। अब आगे वो हॉस्पिटल में गुनवो से मिलने के लिए जाती है जिसकी तबीयत पहले से बेहतर थी और वो शियोन को कांग्रेचुलेशंस बोल रहा था चीफ मून को पकड़ने के लिए। शियोन बोलती है ये न्यूज़ कुछ ज़्यादा जल्दी नहीं फैल गई। गुनवो बोलता है कि सेंगा और सुंगचन ने उसे बताया। वो बोलता है पर मुझे उस इल्डू को पकड़ना था। शियोन बोलती है वो कौन सा भागा जा रहा है, उससे हिसाब तुम बाद में पूरा कर लेना, पहले ठीक हो जाओ। गुनवो बोलता है मेरे बिना अकेले ये सब कुछ करने में आपको बहुत तकलीफ हुई होगी। शियोन बोलती है उन्हें अकेले पकड़ने से ज़्यादा तकलीफ तो तुम्हें देख करके हो रही थी इस हालत में। गुनवो बोलता है माफ़ कर दीजिए आपको परेशान करने के लिए। शियोन बोलती है तुम्हें पता भी है कि मैं तुम्हारे लिए कितनी चिंता में थी। गुनवो कहता है तो कितनी तकलीफ हुई आपको। शियोन बोलती है अरे तुम जिंदा हो, मरे नहीं हो, देखो तो सही मजाक कर रहे हो। गुनवो बोलता है मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं पेशेंट हूँ। शियोन बोलती है जा गुनवो, तुमने कहा था तुम्हें मेरे पास रहना अच्छा लगता है, तो अब से मेरे पास ही रहना, दोबारा कभी मुझे छोड़ के जाने की सोचना भी मत। और हाँ, मेरे सामने ऐसे बीमार मत पड़ना और ना ही मेरे लिए जान को खतरे में डालना, बस मेरे साथ रहना, क्योंकि अगर मैंने तुम्हें खो दिया तो मुझे नहीं लगता कि मैं जी पाऊंगी। गुनवो शियोन को कुछ बताना चाह रहा था पर शियोन उससे बोलती है बेहतर यही होगा कि जल्दी से ठीक हो जाओ और मेरे पास आ जाओ, यही मेरा आंसर है। अब फिलहाल गुनवो शियोन को कुछ नहीं बताता, वो उसका हाथ पकड़ लेता है। तो वहीं दूसरी तरफ जाएंगी जब वो सुंगचन से मिलने के लिए पहुंची थी तब उसे सुंगचन से पता चल जाता है कि शियोन ने उन सभी क्रिमिनल्स को पकड़ लिया। तब वो भी बोलती है कि अब हैंडसम भैया शांति से ही जा पाएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ शियोन घर लौटने पे उसकी और ह्युंगजुन की यादें निकाल करके देख रही थी। वो याद करती है कि कैसे उसने और ह्युंगजुन ने खुशी खुशी उनकी फैमिली प्लानिंग तक कर ली थी। फिलहाल शियोन इमोशनल होते हुए बोलती है ओपा आप कहाँ पे हैं, आपको पता है कि आज मैं गुनवो के पास गई थी, आप ठीक तो है ना। अब शियोन रोते हुए उस यादों के डिब्बे को बंद कर देती है। तो वहीं दूसरी तरफ गुनवो वो शियोन को कॉल करके ह्युंगजुन के बारे में ही बताना चाह रहा था, पर उसे समझ नहीं आता कि उसे करना क्या चाहिए। नेक्स्ट डे शियोन गुनवो के लिए बहुत सारा खाना बना करके ले जाती है हॉस्पिटल। गुनवो बोलता है टीम लीडर ये सच में आपने बनाया है? शियोन कहती है ऑफ कोर्स। गुनवो बोलता है मुझे नहीं लगा था आपको खाना बनाना भी आता होगा। शियोन बोलती है मैं इतने साल तक अकेली रही हूँ कि मैं अगर पुलिस ऑफिसर नहीं होती तो मैं शेफ ही बनती। शियोन बोलती है क्या हुआ, तुम खा क्यों नहीं रहे हो? गुनवो बोलता है वो मेरे हाथ में बहुत दर्द हो रहा है। शियोन बोलती है, मुझे सब पता चल रहा है कि तुम नौटंकी कर रहे हो। गुनवो बोलता है, क्या आपने टीवी ड्रामास नहीं देखे हैं? ऐसे में पेशेंट को कोई और खिलाता है। शॉन बोलती है, मैंने ड्रामा देखे हैं। गुनवो बोलता है, ठीक है ठीक है, मैं खुद ही खा लेता हूँ। पर शॉन उसकी स्पून में खाना रख देती है और उससे बोलती है, देखो खाने में नखरे वाले तो नहीं होना। गुनवो बोलता है, नहीं आप तो पत्थर खिलाएं तो मैं खुशी खुशी खा लूँ। और उसके बाद वो खाना खाने लगता है। दोनों साथ में खुश थे। खाना खिलाने के बाद शॉन जाने लगती है। तब गुनवो उससे कहता है कि टीम लीडर मुझे आपको कुछ बताना है। शॉन बोलती है, हाँ बोलो क्या कहना है। तब गुनवो बोलता है कि मैंने डिटेक्टिव ली ह्युंग जुन को देखा। शियोन कहती है कि हाँ तुमने पहले भी बताया था। गुनवो कहता है, आप सरप्राइज नहीं हुई। शियोन बोलती है, जिंदगी और मौत के बीच में जब कोई होता है तो वो ऐसी चीज़ें देख लेता है। गुनवो बोलता है, मैंने सच में डिटेक्टिव ली ह्युंग जुन को देखा, वो जिंदा है। अब शियोन पूछती है, क्या इसका क्या मतलब है? अब गुनवो ने उसे सब सच बता दिया था और शॉन उसी नर्सिंग होम के लिए निकल चुकी थी। तो वहीं जैगी अपने भूत भैया से पूछ रही थी, भैया अब आपने सारे गुनहगारों को पकड़वा दिया है तो क्या अब ये सब कुछ खत्म हुआ? ह्युंगजुन हाँ बोलता है। तो वहीं शॉन उस नर्सिंग होम तक पहुंच चुकी थी। इधर ह्युंगजुन जैगी को thank you बोल रहा था तो जैगी भी बोलती है, thank you भैया, आपकी वजह से भी मैंने बहुत कुछ सीखा। तभी वो उससे पूछती है, क्या आपने दीदी को गुड बाय बोल दिया? ह्युंगजुन अभी मना करता है। तो वहीं शॉन जैसे जैसे ह्युंगजुन के रूम के नजदीक पहुंच रही थी, इधर ह्युंगजुन की आत्मा गायब सी होने लगी थी। जैंगी बोलती है, भैया ये आपको क्या हो रहा है? जैंगी भी ह्युंगजुन से इमोशनली अटैच हो गई थी। इधर शॉन जैसे ही उस हॉस्पिटल रूम का गेट खोलती है, ह्युंगजुन इधर से गायब हो गया था और जैंगी भी इमोशनल हो गई थी उसके गायब होते ही। इधर शियोन वो जैसे ही ह्युंगजुन से मिलती है वो रोने लगती है। वो उससे कहने लगती है कि ओ आप ऐसे क्यों सो रहे हैं, प्लीज़ उठ जाइए। वो कहती है कि प्लीज़ आंखें खोलिए और मुझे देखिए। वहीं दूसरी तरफ गुनवो बोल रहा था, वो जिससे प्यार करती हैं वो जिंदा है तो वो उसके पास होंगी, तेरे पास क्यों आएंगी? गुनवो आखिर तूने उन्हें बताया ही क्यों? इधर बेचारा गुनवो परेशान था। तो वहीं दूसरी तरफ शियोन वो डॉक्टर से जाकर की बात कर रही थी कि वो भी तो छः साल बाद कोमा से उठी है, तो आखिर डिटेक्टिव ली ह्युंगजुन क्यों नहीं उठ सकते हैं? तब डॉक्टर बोलते हैं कि तुम्हारा केस बिल्कुल डिफरेंट था और डिटेक्टिव ली ह्युंगजुन वो बहुत तकलीफ में है और वो टोटली अनकॉन्शियस हैं, तुम्हारी तरह नहीं। खैर अब शियोन डॉक्टर के रूम से लौट रही थी तब नर्स उसे ह्युंगजुन का सामान देती हैं जो कि खुद मिस्टर चोई ने रखवाया था। खैर आगे जब शियोन उस डिब्बे को खोलती है तो उसमें से ह्युंगजुन के कपड़ों के अलावा मिस्टर चोई का लेटर मिलता है जो कि उन्होंने ह्युंगजुन के लिए ही लिखा था। जब वो सही होगा तो इसे पढ़ता, क्योंकि इसमें उन्होंने ह्युंगजुन से माफ़ी मांगी थी और लिखा था कि आखिर उन्होंने ये सब कुछ क्यों किया। पहले तो मिस्टर चोई को पता ही नहीं था कि चीफ मून उनसे इलीगल काम करा रहे हैं और जब उन्हें पता चला और उन्होंने ये काम करने को मना किया तब चीफ मून ने उन्हें धमकी और ऑफर दोनों साथ में दिए कि वो उनके बेटे की बीमारी का इलाज का पूरा खर्चा उठाएंगे और उन्हें कभी भी पैसों की दिक्कत नहीं होगी, और दूसरा ये कि अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो वो भी मारे जाएंगे। मिस्टर चोई ने लिखा था कि वो बुरे इंसान हैं लेकिन अपने बेटे को मरते हुआ नहीं देख सकते थे। खैर उस समय उन्हें पता चला था कि ह्युंगजुन जिंदा है, इसीलिए उन्होंने ह्युंगजुन की बॉडी किसी और से बदल दी थी और ह्युंगजुन को बचाने की कोशिश की थी।
जबकि उन्हें पता था कि अगर ये चीज़ चीफ मून को पता चली तो दोनों मर जाएंगे। लेकिन मिस्टर चोई ने लिखा था कि वो मर तो उसी दिन गए थे जिस दिन उन्होंने ह्युंगजुन को शूट किया था, और अब अगर उनकी जान के बदले ह्युंगजुन जिंदा हो जाए तो वो ये भी करने को रेडी हैं। वो लिखते हैं कि ह्युंगजुन, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है, तो प्लीज़ मुझे कभी भी माफ़ मत करना। शियोन ये सब कुछ पढ़ के काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है। खैर आगे शियोन ने सुंगचन को कॉल करके बताया था कि कुछ दिन तक वो ऑफिस नहीं आने वाली है और उन्हें ऑफिस और गुनवो दोनों का साथ में ही ध्यान रखना है। तो वहीं शियोन वो गुनवो को भी कॉल करना चाह रही थी लेकिन नहीं कर पाती है। तो वहीं गुनवो वो जल्दी से ठीक होने की पूरी कोशिश कर रहा था क्योंकि उसके दिमाग में शियोन की बात चल रही थी कि तुम जल्दी से ठीक हो जाओ और मेरे पास आ जाओ, यही मेरा आंसर है। गुनवो पूरी कोशिश कर रहा था ठीक होने की। तो वहीं शियोन वो ह्युंगजुन के रूम में फ्लावर्स लगा देती है और उससे कहती है, ओपा अब आप जल्दी से ठीक हो जाइए। वो उससे बोलती है कि मुझे पता है जब मैं बीमार थी तब आप पूरे टाइम मेरे साथ थे, मुझे देर हो गई आपके पास आने में, मुझे माफ़ कर दीजिए। और तभी ह्युंगजुन की आवाज़ आती है, शियोन। ह्युंगजुन की आत्मा वहाँ पे पहुँच चुकी थी और आज वो बोल भी रही थी। शियोन उसे देख करके रोने लगती है। ह्युंगजुन उससे बोलता है, शियोन मैं तुम्हें पहले की तरह हंसता हुआ देखना चाहता हूँ। तभी शियोन बोलती है, पर आप तो साथ में नहीं है ना। ह्युंगजुन बोलता है, मुझे लगा था कि मेरे अलावा दुनिया में शायद कोई दूसरा नहीं होगा जो तुम्हारा अच्छे से ध्यान रख पाएगा, पर अब शायद कोई और है, इसीलिए मैं आराम से जा सकता हूँ। शियोन बहुत रो रही थी और ह्युंगजुन उससे बोलता है, शियोन मैं छः साल पहले ही मर चुका था। शियोन बोलती है, पर आप जिंदा हैं, ऐसा क्यों बोल रहे हैं? ह्युंगजुन बोलता है, वो मैं नहीं हूँ, सिर्फ एक खाली शरीर है जिसका कोई मतलब नहीं है। वो उससे बोलता है, रो मत, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और हाँ आगे से बीमार मत पड़ना और ड्राइविंग करना स्टार्ट करो, अब तुम सामान मत खोया करो, और हाँ जिससे प्यार करती हो उससे शादी करना, बच्चे भी करना। शॉन बोलती है, ओपा। पर तभी ह्युंगजुन की तबीयत खराब होने लगती है और अभी उसकी सांसें बंद होने लगी थी। शॉन चिल्लाने लगती है कि नहीं ओपा, आप अभी नहीं जा सकते हैं, लेकिन ह्युंगजुन उसकी आत्मा तो वहाँ से ही गायब होने लगती है। मुस्कुराते हुए वहाँ से ही चला जाता है और शॉन रो रही थी कि प्लीज़ ओपा मत जाइए। और तभी वहाँ पे गुनवो आता है, वो भी ये सब कुछ देख करके हैरान था। ह्युंगजुन की आंख से आंसू निकलता है और उसकी डेथ हो गई थी। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत जल्द लास्ट पार्ट भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते बहुत जल्द।